हेलो स्टूडेंट, आज हम देखने वाले हैं प्रश्नावली तीन का प्रश्न। देखते हैं, एक कार सराईपाली से 75 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से चलकर रायपुर चार घंटे में पहुंचती है। मार्ग में बाधा व ट्रैफिक बढ़ जाने के कारण कार की औसत चाल 15 किलोमीटर प्रति घंटा कम हो जाती है। कार को रायपुर पहुंचने में कितना समय लगेगा? तो यहां पर जो है थोड़ा ध्यान देंगे आप, एक कार जो है सराईपाली से कहां जा रही है? रायपुर। इसका चाल कितना दिया गया है? 75 किलोमीटर प्रति घंटा। काम क्या है? सराईपाली से रायपुर जाना। कार की स्पीड क्या है? स्पीड यानी कि चाल कितना? 75 किलोमीटर प्रति घंटा। और समय कितना लगता है उसके लिए? चार घंटा। ठीक, तो यहां पर जो है मुख्य रूप से दो पॉइंट हमको दिख रहा है, एक तो कार की चाल और दूसरा है समय। तो यहां पर जो है उसी को पहले हम लिख लेते हैं, कार की चाल ये हो जाएगा 75 किलोमीटर प्रति घंटा। और रायपुर पहुंचने में जो समय लग रहा है वो समय कितना है? चार घंटे। ये जो है पहले जो स्पीड दिया गया उसके हिसाब से। अब उसके बाद बोलता है कि मार्ग में बाधा व ट्रैफिक बढ़ जाने के कारण जो है कार की औसत चाल 15 किलोमीटर प्रति घंटा कम हो जाती है। पहले चाल था पैंसठ, अब उसमें 15 कम हो गया तो अब कितना हो जाएगा? 60 किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहां पर लिखेंगे चाल कम होने पर कार की चाल, तो ये कितना हो रहा है? पहले 75 था, 15 कम हो गया तो ये हो जाता है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहां पर ध्यान दीजिए, अगर स्पीड ज्यादा है तो जल्दी पहुंचेंगे, अब यदि स्पीड कम हो गया तो समय कैसे लगेगा? ज्यादा समय लगेगा, है ना। यानी कि ये चार की अपेक्षा जो समय लगने वाला है वो बढ़ जाएगा। हम उसको मान लेते हैं, माना कार को रायपुर पहुंचने में x घंटे लगेंगे। इसका कंपेयर करना है, ये चार घंटा और यहाँ पर x घंटा। चूंकि स्पीड ज्यादा था तो समय कम लग रहा था, स्पीड कम हो गया है तो समय कैसा लगेगा, ज्यादा लगेगा। तो यहां पर हम बोल सकते हैं कि कार की चाल व पहुंचने में लगने वाला समय, पहुंचने में लगने वाला समय व्युत्क्रमानुपात में है, इसलिए चाल अनुपात चाल बराबर समय अनुपात समय। अब यहां पर जो है आपको ध्यान रखना है कि चाल 75 अनुपात यहां हो गया 60। चूंकि चाल को ज्यादा से कम लिया जा रहा है तो समय को भी आपको ज्यादा से कम लेना पड़ेगा। और इन दोनों में हम तुलना करके देख चुके हैं कि स्पीड ज्यादा होने के कारण समय कम लग रहा है और स्पीड कम हो गया करके समय कैसा लगेगा, ज्यादा। मतलब चार घंटे और एक्स घंटे में बड़ा कौन होने वाला है, एक्स बड़ा होने वाला है। तो यहाँ जो है अधिक से कम की ओर लिए हैं तो यहाँ पर भी हम अधिक से कम की ओर लेंगे। तो ये हो जाएगा आपका पचहत्तर बटे साठ बराबर एक्स बटे चार। अब इसका जो है तिर्यक गुणा कर देते हैं, साठ का गुणा एक्स से हो जाएगा और पचहत्तर का गुणा चार से हो जाएगा, पचहत्तर गुणित चार, या फिर x बराबर हो जाएगा पचहत्तर गुणित चार बटे साठ। कैंसिल करा दीजिए इसको, तो ये हो जाएगा आपका दो से कटा देते हैं और चार से डायरेक्ट कर देता हूँ, चार एकम चार, चार एकम चार बच गया दो, ये हो जाएगा बीस, चार पंचे बीस, पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह पंचे पचहत्तर। तो यहाँ पर x बराबर क्या मिला, पाँच घंटे। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, कार को रायपुर पहुंचने में पांच घंटे का समय लगेगा। ये आपका आंसर लिखना होगा। यहां से लिखेंगे कार को रायपुर पहुंचने में पांच घंटे समय लगेगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि 10 बल्बों को 60 दिन तक 4 घंटे प्रतिदिन जलने में 80 रुपए का विद्युत व्यय आता है, तो कितने बल्ब 16 दिन तक 3 घंटे प्रतिदिन जलाए जाने पर 40 रुपए का विद्युत व्यय आएगा। अब यहां पर थोड़ा सा ध्यान देंगे, यहां पर बोला गया है दस बल्ब साठ दिन चार घंटे, और यहां पर दिया गया है विद्युत व्यय अस्सी रुपया। अब पूछा गया है कि कितने बल्ब सोलह दिन तक तीन घंटे प्रतिदिन जलाए जाने पर विद्युत शुल्क कितना आएगा, चालीस रुपया आएगा। तो इसमें एक चीज तो हो गया आपका विद्युत व्यय, है ना। पहले स्थिति में जो है विद्युत व्यय यानी कि बल्ब जलाने पर कितना रुपया बिजली का बिल हमको जमा करना होगा, तो ये है पहली स्थिति में अस्सी रुपया, और दूसरे स्थिति में कितना बोला जा रहा है, चालीस रुपया। तो एक तो आपका विद्युत व्यय वाला हो गया। दूसरा चीज क्या होगा कि एक दिन में कितना घंटे, चार घंटे, तो साठ दिन में कितने घंटे, साठ गुणित चार, एक बल्ब के लिए ध्यान रखना, एक बल्ब एक दिन में चार घंटे जलता है, तो एक बल्ब साठ दिन में कितने घंटे जलेगा ये पता करेंगे। फिर एक बल्ब का निकलने के बाद जो है हम दस बल्ब का पता करेंगे, तो कुल जो है कितने घंटे जो है बल्ब जल रहा है ये आपको मिलेगा, यानी कि बल्ब जलाने के लिए जो है समय। ठीक है, तो आइए देखते हैं इसमें। तो ये आपका हो जाएगा, चूंकि एक बल्ब एक दिन में जलता है कितने घंटे, चार घंटे। ठीक, एक बल्ब एक दिन में जलता है चार घंटे, तो एक बल्ब आपको दिया है साठ दिन में जलता है चार गुणित साठ, तो छह चौक चौबीस यानी कि दो सौ चालीस घंटे। मतलब एक बल्ब जो है साठ दिन में कुल कितने घंटे जल रहा है, दो सौ चालीस घंटे। ठीक, इसलिए अगर हम दस बल्ब की बात करें, दस बल्ब साठ दिन में जलता है दो सौ चालीस गुणित दस यानी कि दो हजार चार सौ घंटे, यानी कि ये जो है आपका बल्ब जलने का कुल समय हुआ। ये हो गया आपका बल्ब जलने का कुल समय। और विद्युत व्यय कितना है, विद्युत व्यय है आपका अस्सी रुपए। जो हम अनुपात समानुपात जो लगाने वाले हैं ये दोनों चीज पे लगेगा, ठीक है, बल्ब जलने का समय और विद्युत व्यय। तो पहली स्थिति का हमको बल्ब जलने का समय मिल गया और विद्युत व्यय मिल गया, ठीक। अब उसके बाद जो है दूसरे स्थिति में देखते हैं कितने बल्ब बोल रहा है, तो हमको उसको मानना पड़ेगा। माना एक्स बल्ब जलाया जाए, कितना बल्ब, एक्स बल्ब। तो यहां पर फिर देखेंगे कि एक बल्ब जो है एक दिन में कितने घंटे जल रहा है, तीन घंटे। फिर ऐसे ही आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि एक बल्ब एक दिन में जलता है कितने घंटे, तीन घंटे। तो ये जो है सोलह दिन में कितना, तो एक बल्ब सोलह दिन में जलता है सोलह गुणे तीन यानी कि अड़तालीस घंटे। अब कितने बल्ब लिया जा रहा है, एक्स बल्ब। एक बल्ब का तो हमको मिल गया, तो एक्स बल्ब का कितना मिलेगा, अड़तालीस में गुणा हो जाएगा। इसलिए एक्स बल्ब सोलह दिन में जलता है अड़तालीस एक्स घंटे। और विद्युत व्यय कितना है इसके लिए, विद्युत व्यय बोला जा रहा है कि चालीस रुपए होना चाहिए। अब देख लो, पहले स्थिति में बल्ब जलने का समय और विद्युत व्यय, दूसरे स्थिति में बल्ब जलने का समय और विद्युत व्यय दोनों हमको मिल चुका है। अब यहाँ पर हमको ये देखना है कि ये जो है समानुपाती में आता है कि व्युत्क्रमानुपाती में आता है। तो एक बार देख लेते हैं, अगर ज्यादा समय तक बल्ब जलेगा तो ज्यादा विद्युत व्यय आएगा, कम समय तक बल्ब जलेगा तो कम जो है विद्युत व्यय आएगा। यानी कि यहां पर दोनों के मध्य कैसा संबंध है, समानुपाती का संबंध है। तो यहां लिखेंगे बल्ब जलने का समय व विद्युत व्यय समानुपाती में है।
अतः अब समानुपाती में है तो ये समय और विद्युत व्यय एक साइड, समय और विद्युत व्यय एक साइड हमको लेना पड़ेगा। तो यहां पर हो जाएगा ये आपका चौबीस सौ अनुपात अस्सी और इधर आ जाएगा हमारा अड़तालीस एक्स अनुपात चालीस। हल कर देते हैं, दो हजार चार सौ बटे अस्सी बराबर अड़तालीस एक्स बटे चालीस। अब यहीं पर जो है मैं उसको नहीं कैंसिल कर रहा हूँ, नेक्स्ट स्टेप में जो है इसको चलो एक बार और लिख देता हूँ। अड़तालीस एक्स गुणित अस्सी बराबर दो हजार चार सौ गुणित चालीस। ठीक, अब आगे देखते हैं, पक्षांतर कर दीजिए, x को इधर रखिए और उधर हो जाएगा दो हजार चार सौ गुणित चालीस बटे में आ जाएगा अड़तालीस गुणित अस्सी। ये आपका चालीस एकम और चालीस दूनी कर देता हूँ, ये चौबीस एकम चौबीस डबल जीरो और चौबीस दूनी अड़तालीस हो गया, दो एकम दो और ये हो जाएगा पचास, दो एकम दो और ये हो जाएगा पच्चीस। तो इस प्रकार से x बराबर कितना आया, पच्चीस। यानी कि पच्चीस बल्ब सोलह दिन तक तीन घंटे प्रतिदिन जलाने पर विद्युत शुल्क, विद्युत व्यय कितना आएगा, चालीस रुपए आएगा। तो ये x बराबर, मैं यहाँ पर केवल इतना लिख दे रहा हूँ पच्चीस बल्ब, पर आपको आंसर क्या लिखना होगा, लिखना होगा उसमें कि पच्चीस बल्ब सोलह दिन तक तीन घंटे प्रतिदिन जलाए जाने पर चालीस रुपए विद्युत व्यय आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी काम को अड़तालीस मजदूर आठ घंटे प्रतिदिन काम करके पच्चीस दिन में पूर्ण कर लेते हैं, तो तीस आदमी इस काम के दुगुने काम को दस घंटे प्रतिदिन करके कितने दिन में पूर्ण कर लेंगे। अब यहां पर देखिए, मजदूरों की संख्या पहले था कितना, अड़तालीस, अब कितना बोल रहा है, तीस। तो मजदूर कम करेंगे तो समय तो ज्यादा लगना है, फिलहाल उस पर ज्यादा चर्चा नहीं करते। अड़तालीस मजदूर, तीस मजदूर। दूसरा चीज, एक दिन में आठ घंटे काम करते हैं और 25 दिन जो है वो काम कर रहे हैं। तो यहां पर लिख देता हूं मजदूरों की संख्या, पहले लिख देता हूं मजदूरों की संख्या ये कितना है आपका 48। ठीक, अब उसके बाद एक दिन में कितने घंटे काम करते हैं, एक दिन में काम करते हैं आठ घंटे। कितने दिन में पूरा कर रहे हैं, 25 दिन में। तो 25 दिन में काम करते हैं, 25 गुणित आठ, तो 25 चौक सौ और 25 अट्ठे 200 घंटे। अब यहां पर एक चीज बोला गया है, यहां जो बोल रहे हैं वो पहले वाली स्थिति में एक काम को करना है और सेकेंड वाली स्थिति में बोलता है कि इस काम के दुगुने काम को, मतलब यहां पर जो 30 मजदूर मिल करके करेंगे पहले की अपेक्षा दो गुना काम करेंगे। तो दो गुना काम करेंगे और हमको यहाँ पे अनुपात समानुपात के आधार पे बनाना है, तो हमको या तो पहले स्थिति में जो काम है उसको डबल कर दिया जाए, या फिर ये 30 मजदूर जो काम करने वाले हैं दुगुने काम, उसको हम क्या कर दें, आधा कर दें, तब जो है ये अनुपात जो है बराबर जमेगा। तो यहाँ पे हम एक काम करते हैं, 25 दिन में जो है ये काम कर रहे हैं टोटल 200 घंटे, और 200 घंटे में एक काम पूरा हो रहा है, तो उसका दुगुना काम अगर करेंगे तो 200 घंटे के बजाय कितना लगेगा, 400 घंटे। तो यहां पर मैं लिख देता हूं दुगुने काम को करने के लिए समय, तो ये हो जाएगा 200 गुणित 2, यानी कि हो जाएगा ये 400 घंटे। तो हमको दो चीज यहां मिल गया, मजदूरों की संख्या 48 और काम पूरा करने के लिए समय कितना, 400 घंटे। ठीक, अब इसके बाद दूसरा स्थिति लेते हैं। दूसरे स्थिति में मजदूरों की संख्या कितना है, मजदूरों की संख्या बराबर 30। पहले कितने थे, 48, अब कितने हो गए, 30। अब यहां पर जो है कितना दिन बोल रहा है, तो हमको मानना पड़ेगा, माना x दिन में काम पूरा करते हैं, कितने दिन में, एक दिन में काम पूरा करते हैं। एक दिन में कितना काम, 10 घंटा। यहां लिखेंगे एक दिन में काम करते हैं बराबर कितना, दस घंटे। तो x दिन में, x दिन में कितना काम करेंगे, दस एक्स घंटे। तो ये देखो, पहली स्थिति के लिए समय 400 घंटे, मजदूरों की संख्या 48। दूसरी स्थिति में समय दस एक्स घंटे, मजदूरों की संख्या 30। तो यहां पर जो है काम को पूरा करने का समय और मजदूरों की संख्या दोनों व्युत्क्रमानुपाती में आएंगे, इसलिए यहां पर जो है व्युत्क्रम का अनुपात लगाएंगे। तो यहां पर लिख देते हैं चूंकि काम पूरा करने में लगा समय व मजदूरों की संख्या व्युत्क्रमानुपात में होते हैं, इसलिए यहां लिख दूंगा मजदूरों की संख्या अनुपात मजदूरों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, समय अनुपात समय। ठीक है, अब यहां मजदूरों की संख्या पहले कितना था 48, बाद में कितना हुए 30। तो हम यहां पर जो है ज्यादा से कम की ओर जा रहे हैं, तो समय भी हम ज्यादा से कम की ओर लेंगे। लेकिन ये दोनों में कौन ज्यादा होगा कौन कम होगा कैसे पता चलेगा? मजदूरों की संख्या ज्यादा था उसको कम किया गया है, तो मजदूरों की संख्या कम करेंगे तो समय कैसा लगेगा, ज्यादा, मतलब ये दस एक्स जो है ज्यादा होगा। तो यहां पर लिख देंगे दस एक्स अनुपात ये हो जाएगा आपका 400। यहीं पर जो है समझने का मेन पॉइंट रहता है, अगर वो समझ में आ गया तो आगे हल करने में आपको कोई ज्यादा दिक्कत होने वाला नहीं है। ठीक है, तो अब यहाँ पर जो है उसको हम हल कर देते हैं। तो ये आ जाएगा आपका अड़तालीस बटे तीस बराबर दस एक्स बटे चार सौ। तो ये आपका दस एक्स गुणित तीस बराबर अड़तालीस गुणित चार सौ। एक्स बराबर क्या हो जाएगा, अड़तालीस गुणित चार सौ बटे दस गुणित तीस, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो। अब ये तीन से कटा दो, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, एक बचेगा अट्ठारह, तीन छः का अट्ठारह। तो x बराबर सोलह गुणित चार यानी कि सोलह चौक चौंसठ। X क्या लिया गया था? दिन, तो हमको कितना मिलेगा ये चौंसठ दिन। आंसर क्या लिखोगे? इस काम के दुगुने काम को 10 घंटे प्रतिदिन करके चौंसठ दिन में जो है पूर्ण कर लेंगे और ये जो है आपका आंसर होगा। तो आज के वीडियो में जो है इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।